हम बात कर रहे हैं RAIN INDUSTRIES की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो रेन में हमको दो परसेंट के ऊपर का फॉल देखने के लिए मिला है। लगातार गिरावट में है 220 के लेवल से स्टॉक ने हमको लो और लो पैटर्न दिखाया, लगातार गिरावट दिखाता नजर आ रहा है। स्टॉक ने 130 के लेवल से बाउंस बैक किया था। इस बाउंस बैक के साथ इसका ये जो रिसेंट हाई था, जहां से इससे पहले गिरावट दिखाई थी 174 का लेवल ब्रेकआउट होना इम्पोर्टेंट था लगातार तेज़ी के लिए, रेन में लगातार तेज़ी के लिए, लेकिन स्टॉक ने लिया रिजेक्शन और गिरावट दिखा रहा है। तो इस वक्त जहां क्लोजिंग दिखाई है 168 का लेवल है, इसका इमीडिएट सपोर्ट एरिया ही है। इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट 164 और 160 तक का फॉल स्टॉक दिखा सकता है। 160 से लेके 150 तक का भी फॉल दिखा सकता है। लेकिन अभी यहाँ थोड़ा सा इंतज़ार करना है क्योंकि स्टॉक ने अपने रेजिस्टेंस एरिया से ही रिजेक्शन लिया है। तो वैसे कंडीशन में स्टॉक अपने सपोर्ट लेवल ब्रेकडाउन करके गिरावट दिखा जाता है, ए, सकता है। तो फिर नीचे की ओर अगर गिरावट आती है तो नीचे की ओर मौका बनेगा। अगर स्टॉक यहीं से बाउंस बैक होता है तो देख सकते हैं 174 और 180, 174 और 180 ये जो इसका एरिया है मेजर रेजिस्टेंस का एरिया है, इसके आसपास इसके बिटवीन फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना ठीक रहेगा क्योंकि हमने 2-3 दफ़ा इसी रेंज से रिजेक्शन देखा है। अगर बाउंस बैक करता है तो फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना ठीक रहेगा। हम इंतज़ार करेंगे 180 के ब्रेकआउट का, 180 के ब्रेकआउट का हम इंतज़ार करेंगे और 180 के ब्रेकआउट के साथ 2-3 दिन सस्टेन होने का इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि 180 का लेवल ब्रेकआउट यहाँ भी नज़र आया, यहाँ भी नज़र आया, सस्टेन नहीं हो पाया, अगेन रिजेक्शन और गिरावट। तो इसीलिए सस्टेन होने का इंतज़ार करना है। अगर बाउंस बैक होके 180 का लेवल ब्रेकआउट करता है और सस्टेन हो जाता है तो फिर वैसे कंडीशन में हमारे लिए अप ट्रेंड का सिग्नल रहेगा, फिर रेन यहाँ से हमको तेज़ी दिखाता नज़र आ सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।